तो यह तमाम प्रिक्रिया वहाँ पर चल रही है हरी द्वार की नमामी गंगेगार्ट की तस्वीर आपको बता रहे हैं जहांपर अस्ति विसर्जन के लिए जो प्रिक्रिया है वो पूरी तरह से अखली श्यादब निभाने वाले हैं और इसके लिए वहाँ पर और भी लोग साथ में उनके महजूद हैं और जो प्रिक्रिया है वो इस वक्त चल रही है और इसके बाद अस्ति विसर्जन हरी द्वार की नमामी गंगेगार्ट पर किया जाएगा प्रिक कर अजयर प्रोड़ रही है और रही है तरह सिंए विसर्जन हो जो दो जब चाहाँ जो रही है तरह से विसर्जन हरा इसके जाएगा है और रही है झाल। तो सीधी तस्वीर हरी द्वार से आपको बता रहे हैं जहाँ पर स्वर्गे मुलायम सिंग्यादव की अस्थियों का विसर्जन नमामी घंगे खाट पर किया जाना इसके लिए तमाम प्रक्रिया जो है चल रही है और तो स्वीरें जिस प्रक्राश से आप देख सकते हैं सुरक्षा के लिए पुलिस कर्मी भी वहाँ पर तेनात हैं सुरक्षा की दुष्टी से क्योंकि अखली श्यादव तो पहुंचे ही हैं लेकिन और भी सपा के नीता कारक करता भी वहाँ पर मौझूद है तो सुरक्षा के लिए हाथ से पुखता इंतजाम यहाँ पर किये गए हैं नमामी गंगे घाट जहां पर अस्थी वसर्जन हु रहा है इसकी प्रक्रिया तमाम प्रक्रिया चल रहे हैं अकली शादव आपने कर्थवयों का निर्वहन करते ह हुंगे जो है अस्थी वसर्जन यहाँ पर मौझख़ आदव की अस्थी वसर्जन करेंगे नील धारे से नमामी गंगे घाट यह जो हंपर मौझ। पूरा ध्यान रखा गए, बुखता इंतजामात यहां पर किये गए हैं, सुरख्षा के लिहाद से, क्योंकि कई नेता मंत्री यहां पर मौजूद हैं, और इसी को देखते हुए जो है कड़ी सुरख्षा ववस्था यहां पर की गई है, तो यह पूरी प्रक्रिया यहां पर, और पूरे अगतिव धान के साथ जो है अखले इशादा अपने कर्तवियों का अपने दाइद्वों का निर्वाहन करते हुए और उसके बाद अस्थी विसरजन लेकिन उससे पहले ये तमाम तैयार है तो नमामी गंगी घाट जहाँ पर अस्थी विसरजन होना है नीलधारा इस्थित नमामी गंगी घाट है जहाँ पर अखली श्यादफ पहुचे हुए है अस्थी विसरजन के लिए हरी दुआर के नमामी गंगी घाट पर अस्थी विसरजन उससे पहले ये तमाम प्रक्रियाएं पूरी हो रही है विदी विदान के साथ जो है अस्थी विसरजन किया जाएगा आज मुलाहिम सिंग यादफ का